नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शुक्त हमेर उत्रा आप सभी को चैतर नवरात्री के हार्दिक शुपकामनाएं भक्त मादुर्गा को प्रसंद करने के लिए उपवास रखते हैं और घट इस्थापना करते हैं धार्मिक मानेता के अनुसार कलश इस्थापना या घट इस्थापना करने से मादुर्गा प्रसंद होती हैं और अपने भक्तों पर क्रिपा बरसाती हैं तो वहीं आज भक्त ग कर उनके मंदिरों में पहुंच रहे हैं तसीरों में देख सकते हैं आप काफी भीर देखने को मिल रही है सुभा से ही भक्तों का मंदिरों में ताता लगा हुआ है यूँ तो साल में चार नवरात्र आते हैं लेकिन दो नवरात्र काफी एहम होते हैं और जो आज से नवरात्र शुरू हो रहे यानि कि चैत्र नवरात्र वो इसलिए भी काफी एहम है क्योंकि इसे हिंदू नवर्ष की शिरुवाद भी मानी जाती है चैत्र नवरात्र की शुरुआत आजसे हो गई है नौ दिनों तक ये पर्व चलेगा नौ दिन और रात पूरे समय भक्त भक्ती में डूबे रहेंगे मा की पूजा अराधना करेंगे कुछ लोग नवरात्र की समय जगराता भी कराते हैं पूरी रात जाक कर मा की पूजा आरजना करते हैं मंदिरों में लंबी कतारे होती हैं दर्शन करने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं और इस खबर पर हम आई से जदबाद चीत के लिए समय वदाता अजे जुड़ चुके हैं राई बरेली से राई बरेली में कैसा महल देखने को मिल रहा है अजे क्योंकि आज से नावरात रूर शुरू हो गए हैं मक्तों की लंबी कतारे हर मंदिर में देखने को मिल रही है राई बरेली में कैसा नजारा है तो पहला नारात्र है और नौ दिनों तक मा के पूजा अराधना की जाती है मेलो का आयोजन भी होता है तो मेले कहां कहां लगे है राइपरेली में अजय अगर बात करी जाए प्रसिद्ध मंदिर की सिद्ध मंदिर की तो ऐसे कौन से मंदिर है जहां पर दूर दरा से लोग आते हैं और काफी भीड भी देखने को मिलती है अगर बात करें मंदिरों में तैयारी की तो नारातर को देखते हुए क्या कुछ अलग तैयारिया देखने को मिलती है मंदिरों में सभी भड़ मा को प्रसंद करने के लिए अपने अपने तरीके से पूजा अर्चना करते हैं माकू लुभानी की अलग-अलग प्रयास करते हैं, अलग-अलग फूल चड़ाते हैं, राइबरेली की जनता की बात करें, तो वो माता को प्रसंद करने के लिए कौन सा उपाई करते हैं, किस तरह से पूजा अरचना करते हैं? माता को प्रसंद करने के लिए पहला दिन है नवातिकर पूजा होता है, और इस पूजा में जो है लोग पूल चड़ाते हैं, जल चड़ाते हैं, मनों कामनाय महनते हैं, उनको खुछ करने के लिए ब्रत रखते हैं, और इस तरीके से पूजा हो उनसरा उनसरा हो सकती है, उस सुबसा नार्य दूंटे真的 करना खहता है गॉरaya तो लोग जा रहे लेका सब्द्र bena शोग जा ताहिए और इसे में दूप बहुत तैज है और इसके बावजूद भी भक्तों में किसी तरह की भक्ती में कोई कम ही नहीं देख रही है तो पूरा दिन इसी तरह से आस्था देखने को मिलेगी या फिर दिन में भक्तों की भीड कम होने की संभावना है अकर आश्ता की बात की जाए तो लोग अगर भगत है तो बिल्पुर आएंगे ahor drinking इसज़न निरम एक पुरा नेवरात Rथ आएंगे छाहे जहे तो क्या मंदिर दिन में विश्राम के लिए माता के विश्राम के लिए भोग के लिए बंद भी होता है अगर होता है तो उसकी समय क्या है अगर बात करीज़े फूलों की और प्रशाद की तो उसकी क्या विवस्ता मंदिरों पे देखने को मिल रही है क्या वहीं से भक्त जन ले सकते हैं या फिर घरों से लेकर आते हैं भक्त जन प्रशाद और फूल कुछ लोग जो है अपने घर ते लेकर आते हैं और इसके बाद यहां पर बगल में है सौब भी है फूल माला की और पलगी और पसाथ की यहीं से लोग भी ले ले लिए तो इसलिए यहां ते भच ले ले लेते हैं जी अज़े हम चाहेंगे कि अगर कोई आपके आसपास हो तो मंदिर आना चाहेंगे या फिर एक बार ही दर्शन करके अपने मन को शांत कर लेंगे मेरे साथ भारित आ फिर जो मंदिर है पहला दीन हे नयौराथ माध tus corre ok यह आएं है यहां पर आये कि अण से बात करने लेट पके लगाताराते रहें कि इंज नदर बंगारो साइए अगर मंदिर के भावयता की बात करें और विश्वास की बात करें तो कितनी आस्था देखने को मिलती है कि सभी मनुकामना पूरी हो जाती कि यही वजा है जो लोग दूर दूर से मंदिरमे आते हैं अजय अगर मंदिरों के बात करें तो काफी भीड देखने को मलती है लेकिन जहां आप मौझूद है वहाँ नवरातर के समय एक दिन में कम से कम कितने श्राद्धालू पहुंचते हैं दर्शन करने के लिए यहां पर एक दिन में मान के चलिए कुछ नहीं तो यहां पर बहुत प्रताप सिंग जुड़े थे राइबर एली से तो अलग-अलग जिलों में माता का आज जिस तरह से नवरात्र की पूझा अर्चना करी जारी है और भक्तों को जिस तरह से मंदिर के लिए निकल रहे हैं वो चाहे कितनी भी गर्मी हो लेकिन भक्तों में आस्था देखने को मिल रही है भक्त लंबी कतारों में लगे हैं तो नौ दिनों तक इसी तरह नवरात्र की धूम देखने को मिलेगी मंदिरों में दर्शन करने के लिए भक्त पहुँचेंगे सुभा से लंबी कतारे रहेंगी रात तक और जब तक मंदिर में पूझा आरचना होती रहेगी और रात्री आरती के बाद मंदिर के जब कपाट मा के विश्राम के लिए बंद हो जाएंगे तब तक भक्त मौझूद रहेंगे हलाकि आपको बता दे कि जब नवरात्र होते हैं तो नवरात्र के समय मंदिरों के जो समय सीमा होती उसको और बढ़ा दिया जाता है कपाट कम देर के लिए बंद करे जाते यानि कि माता की जो दिन में विश्राम का समय होता है उसकी समय सीमा घटा दी जाती है रात में भी जो आरती का समय होता है उसको आके बढ़ा दिये जाता है और मंदिर भी देर से बंद होते है ताकि जो शुरत धालू है मा के दर्शन के के लिए जो दूर दूर से आए हैं उनको किसी अस्विधा का सामना ना करना पड़े तो हैं सुरक्षा विवस्ता के भी खास इंतजाम किये जाते हैं क्योंकि मा के दर्शन के लिए जब भक्तों की काफी भीड होती है तो वहां पे कोई अप्री घटना ना घटित हो सुगमता से लोग दर्शन कर सके और किसी परिशानी का सामना ना करना पड़े इसलिए भक्त मौजूद रहते हैं मंदिरों में तो साथ ही सुरक्षा विवस्ता के भी काफी इंतजाम किये जाते हैं पलिस प्रशासन को भी अलर्ट मोड पे रखा जाता है साथ ही उनकी चेकिंग करके अंदर भीजा जाता है मेटल डिटेक्टर भी लगाया जो आता है तमाम सुरक्षा विवस्ता देखने को मिलती है अगर बात करे कोरोना काल के तो उसको देखते हुए भी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराने की पूरी कोशिश की जाती है और आज नरातर का पहला दिन है और ऐसा वाना जा रहा है कि जो नरातर के नौ दिन है जैसे जैसे ये दिन आगे बढ़ेंगे भक्त और दूर दूर से आएंगे आने की मंदिरों में और भीड बढ़ेगी अपनी अपनी मानिता होती हर एक मंदिर की अलग-अलग मानिता है और भक्तों में आस्था भी है ज में माकस ओला श्रिंगार भी होता है चूनरी भी होती है और तमाम चीजों के साथ भक्त पहुंसते हैं प्रिशाद लेकर पहुंसते हैं वस्तर चढ़ाते हैं और कुछ शुरत धालू ऐसे भी होते हैं जो काफी दानुपन करना भी सही समझते हैं नवरातर के समय मंदरों में क इस बात को ध्यान में रखते हुए मंदर के जो रख रखाओ करने वाले हैं जो से मिदार व्यक्ति हैं वो काफी तयारिया भी करते हैं वो चाहिए साज सज्जा की हो रंगाई पुताई हो या फिर स्वच्छता का ध्यान हूँ तो भक्तों के लिए सभी चीजों का ध्यान ना करना पड़ी एक कपंक्ती में लगकर सभी भक्त जिकन अराम से दर्शन का ले प्रशाद चड़ाने में भी दिक्कत ना हूँ तिन तमाम चीजों का ध्यान रखा जाता है कोरोना काल की वज़े से दो साल से मंदिरों में भक्तों की भीर नहीं लगी पहला जब कोरोना का दो साल काफी परिशानियों का समना करना पड़ा है अब जिस तरह से कोरोना के मामलों में कमी आई है उसको देखते हुए अब मंदिरों एक बाद फिर से भक्तों के रे खुल गए है नवरात्र के समय वही दूम देखने को मिलेगी जो कोरोना से पहले देखने को मिलती थी म अच्छा स्वास्त रहे जो भी सब दुख परिशानी है उनका सामना ना करना पड़े किसी को क्योंकि कोरोना जैसे प्रकौप देखने को मिला है उस कोरोना प्रकौप की वज़े से लोग काफी प्रभावित भी हुए है और हिमान शू हमाई साथ जुड़ चुके समधाता गोरापूर से तो वहीं प्रवीन मिश्रा हमाई साथ गाजी अबास से जुड़ चुके हैं दो समधाता एक साथ जुड़ें दोनों से हम जानेंगे कि आज नवरातर की धूम है तो कैसा मोहल है हिमान शू सबसे पहले हम आपसे जाना चाहेंगे कि आज नवरातर का दिन है पहला दिन है मंदिरों में काफी भीड देखने को मिल रही है सुभा से ही भक्तो की तो कैसा मोहल देखने को मिल रहा है जैकारों से मंदिर गूंज रहे हैं और मादुरगा का पुजा राधना लोग करते हैं चैतर नौरातर से और इसी के साथ के साथ ही आपको बता दें परवत राज हिमाल्य की पुत्री सेल पुत्री की लोग पुजा आराधना करते हैं और आज पहला दिन उनीका होता नौ दिन मादुर्गा की पुजा आराधना की जाती है ऐसे में पूरे मंदिरों को सजा दिया जाता है है तो सिखा अग्र देखा जाए तो धोस्टों की भीड है माता कोशिश कर रहे तो उनके पूजा की थाली में कہ और कउन सी मुखे रूप से देखने को मिल रही है स Archives वे से बता दूंग गाजड़ा बात करें तो यहां पर सुभा से ही भक्तों का काफी ताता लगा हुआ है एक जलक माता रानी के पाने के लिए सभी लोग अपने दूर दूर घर से आते हैं और बात की जाए थाली पे जो प्रशन करने का प्रशन करने का भी ताम के ज़ए जी हिमाशू सोला स्रिंगार का समान भी लेके माता के पास जा रहे हैं भक्त उनको खुश करने के लिए प्रशाद हैं फूल हैं तमाम चीज़े हैं लेकिन लंबी-लंबी कतारों में लगे हैं भक्तों में जोश कम नहीं हो रहा है माता की जलक पाने के लिए भक्त लंबी कातारों में लगे हुए दिख रहे हैं सुभा से ही इतनी गर्मी होने के बाद भी तो क्या लगता है नौ दिनों तक क्या ये उत्साह और बढ़ेगा जी बिल्कुल उत्सा एकदम बढ़ेगा लोगों में नौ दिन तक भीड बढ़ती ही जाएगी लोग पूजा करते रहेंगे रोज सुबह से और साम को पूजा अराजना करते हैं लोग बरत रहते हैं और कपूर दूब बत्ती त्यादी से मा को सोला सिंगार के साथ ही पूजा अराजना करते हैं उन्हें परसंद करने की कोशिश करते हैं कि मा के नौ रूपों का परसंद किया जाए प्रमीन अगर सुरक्षा विवस्ता की बात करी जाए तो भक्तों की काफी भीड होती है ऐसे में प्रशासन भी अलर्ट मोड पे रहता है मंदिरों में कैसी सुरक्षा प्रशा विवस्ता की बात की जाए तो खास तौर पे गादियाबाद प्रशाशन इस समय काफी अलर्ट मोड पे नजर है क्योंकि कई बार ऐसा होता है कई जगा मंदिरों में की काफी भीड उमर जाती है उमर उसके भीड उमरने के वज़े से कई लोग परिशान होते हैं ज रादियाबाद के अंदर में प्राचीन सिव मंदी रही है और आप देख सकते हैं माता रानी को भवे तरीके से माता रानी को सजाया गया है और काफी संख्या में लोग आ भी रहे और दर्शन भी कर रहे एक मात्र माता रानी के दर्शन करके तो अपने आपको अपने मनोका गोरकपुर की बात की जाए तो गोरकपुर में बर्मकुरूप से काली मंदिर, तरकुला देवी और बुडिया माई मंदिर हैं, जो की प्राचीर मंदिर हैं, काफी फेमस मंदिर हैं, यहां के बहुत ज़्यादा यहां पे भीर लगी होती है, और इसकी सुरक्षा वेवस्था जो है चाक शौबंध रहती है परसाशन पूरी तरह से बहुत लगा रता है, यहां आयाद बेवस्था रहती है, पुलिस की बात किया युद परसाशन भी वहां मुस्तैद रहता है, लोगों की सुरक्षा के लिए लाइन लगवाई जाती है, ताकि लोग इदरदर ना हो सक में तो क्या कुछ तैयारिया देखने को मिल रही हैं? देखे सिखा एक चीज़ और आपको बता दू कि देखे जिस तरह से 2019 के अंदर में करोना काल आया था. करोना काल के बाद जिस तरह से होली के बाद ही जैसे की कुरू हुआ था करोना और नौरातरी भी आने बहुत ही ज़्यादा संख्या में यहाँ पर मंदिरों में दर्शन भी कर पा रहे हैं और कहीं ना कहीं काफी उस्सा भी नजर आ रहा है उनके अंदर जी सिखा जो बिलकुल बहुत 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 शुक्रिया माईसाथ ज़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए माईसाथ गाजी अबाद से समवधाता प्रवीन मिश्टा चुड़े थे और गोरकपुर से हमाशी जुड़े थे तो दोनों नहीं बताया कि मंदिरों में काफी दूम देखने को मिल रही है लंबी-लंबी कतारों में भक्त अलगे हुए है माता को प्रसंद करने के लिए उनकी एक जलग पाने के लिए पहुँच रहे है तो वहीं मंदिरों के पुजारियों ने भी भव श्रिंगार किया है आज माता को नौ दिनों तक अलग-अलग रंगों से माता के दरबार कुस जाया जाएगा अलग अलग पूलों से अलग अलग तरहा से श्रिंगार करा जाएगा से फूलों से ही नहीं मेवों से भी श्रिंगार किया जाता है अलग अलग तरहा से फूलों से श्रिंगार देखने को मिलेगा भवे सुरूप देखने को मिलता है और इसकी एक जलक पाने के लिए ही भक्त दूर दूर से आते हैं मंदिरों में दर्शन करते हैं लंबी कतारों में लगके। अब आपको सीधे लेके चलते हैं सिधार्त नगर जापे सेम्योगी मौजूद हैं और संचारी रोग नियंत्रण अभ्यान चल रहा है जिसके संबंद में लोगों को संबोधित कर रहे हैं हर उस ब्रेक्ति तक सासन की योजनाओं का लाप पहुँचे यह हमारा प्रियास होना चाहिए और भाईयों बेनों हमारा प्रियास होना चाहिए कि हम कहीं भी गंदगी न होने दे या रखना स्वच्चता इसका भ्यान का हिस्सा है मच्छर पर गंदगी होगी तो मच्छर पैदा होंगे मच्छर होंगे मलेरिया होगा इन सेप्लाइटिस होगा डेंगू होगा काला जार होगा चिकिन गुनिया होगा और इसलिए हमारा प्रयास होना चे गंदगी न हो जल जमाओ न हो कहीं भी ऐसी स्थिति न हो जिसके कारण किसी भी प्रकार के मच्छार या अन्याव ऐसे वैक्तिरिया को पैदा होने का उस्थर मिले जो तमाम प्रकार की बिमारियों का कारक बने और फिर गर्दोस लोगों की जीवन को लीलने का कारे करे ये विशेश अभ्यान इसी के साथ चड़ रहा है इसमें सच्छता के कारेक्रम को हमें प्रात्मिक्ता के आधार पर आगे वढ़ाना होगा सिरिताई जीशन के कारवाई को आगे वढ़ाना होगा ये केवल सरकारी संस्ताई इसके साथ जुड़े महत्वपूर में समाज के एक-एक बिक्ति को जुड़ना पड़ेगा हर जागरूग नागरी को जुड़ना पड़ेगा गराण पंचायतों को जुड़ना पड़ेगा छेतर पंचायत, जिला पंचायत, नगर पंचायत इन सभी को साम्ग लुप से सभिहान का हिस्सा बनना पड़ेगा और सामिक तामे बड़ी ताकत होती है इस सामिक ताकत जब आगे जाएगे तो इन से प्लाइटिस यानि मस्तिस्क जोर के साथ-साथ टेंगू है, मलेरिया है, फाइलेरिया है, चिकनगुनिया है यह चितने